विधि लेख। संविधान की कुछ विशेष व्यवस्थाएँ। बहादुर सिंह रावत चंचल द्वारा लिखित। अनुसूचित जाति व जनजाति, राजभाषा, निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग एवं भारत का महान्यायवादी पर प्रश्नोत्तर। प्रश्न, निर्वाचन आयोग के संबंध में संविधान की व्यवस्था का उल्लेख कीजिए तथा उसके गठन, कार्यकाल व कार्यों पर प्रकाश डालते हुए बताइए कि उसे स्वतंत्र रखने के लिए संविधान द्वारा क्या व्यवस्था की गई है। उत्तर, विविध स्तरों पर निर्वाचन लोकतंत्र के क्रियान्वयन का आधार है। अतः भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में एक निर्वाचन आयोग की नियुक्ति की व्यवस्था की गई है। निर्वाचन आयोग का गठन। निर्वाचन आयोग का प्रधान मुख्य चुनाव आयुक्त, चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, जिसकी नियुक्ति संसद की विधि के अंतर्गत निर्धारित व्यवस्थानुसार राष्ट्रपति करता है। अध्यक्ष को उसके कार्य में सहायता प्रदान करने के लिए अन्य आयुक्तों की भी नियुक्ति की जा सकती है, जिनकी संख्या का निर्धारण भी राष्ट्रपति करता है। उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रपति के अध्यादेश, जिसे उन्नीस सौ चौरानवे में अधिनियम बनाया गया, के अनुसार आयोग में एक मुख्य एवं दो अन्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त करने का प्रावधान किया गया, जिसमें बहुमत से निर्णय लेने की व्यवस्था की गई। निर्वाचन के अवसर पर मुख्य चुनाव आयुक्त के अधीन उसके कार्य में उसे सहायता देने के लिए राष्ट्रपति प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्तों की भी नियुक्ति करता है। पृष्ठ सौ, निर्वाचन आयुक्तों की सेवा की शर्तें व कार्यकाल। संसद की विधि द्वारा की गई व्यवस्था के अंतर्गत चुनाव आयुक्तों की सेवा व कार्यकाल की शर्तों का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए नियमों के अनुसार होगा। मुख्य चुनाव आयुक्त को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया व परिस्थितियाँ वही होंगी जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद से हटाए जाने के लिए होती हैं। उसके कार्यकाल में उसकी सेवा की शर्तों में ऐसा कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा जो उसके लिए हानिकारक हो। अन्य चुनाव आयुक्तों तथा प्रादेशिक चुनाव आयुक्तों को केवल तभी उनके पद से हटाया जा सकेगा जब मुख्य चुनाव आयुक्त ऐसा किए जाने की सिफारिश करे। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों का कार्यकाल साधारणतः छह वर्ष होता है, लेकिन वे अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु तक ही कार्य कर सकते हैं, जो भी पहले हो तदनुसार सेवानिवृत्त होते हैं। निर्वाचन आयोग के कार्य। निर्वाचन से संबंधित सभी व्यवस्थाएँ निर्वाचन आयोग द्वारा की जाती हैं। इस संबंध में वो मुख्य रूप से निम्न कार्य करता है। एक, निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन करना। दो, मतदाता सूचियाँ तैयार करना। तीन, निर्वाचन कार्य का निदेशन व नियंत्रण इस प्रकार करना कि मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग स्वतंत्रता पूर्वक कर सके और निर्वाचन कार्य निष्पक्षता के साथ संपन्न हो सके। चार, चुनाव संबंधी विवादों के निर्णय के लिए चुनाव अधिकरणों की नियुक्ति करना।
निर्वाचन से संबंधित कार्य को पूरा करने के लिए राष्ट्रपति तथा राज्यों के राज्यपाल चुनाव आयोग के अधीन कार्य करने के लिए कर्मचारियों की व्यवस्था करते हैं। निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता। निर्वाचन आयोग बिना किसी अनुचित दबाव के कार्य कर सके, इसके लिए संविधान द्वारा पूरी व्यवस्था की गई है। इसके लिए ये व्यवस्था की गई है कि उसकी सेवा की शर्तें व कार्यकाल राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के बाद उसकी सेवा की शर्तें व उसके सेवा काल में कोई परिवर्तन उसके हितों के विरुद्ध नहीं किया जा सकता। प्रश्न, भारतीय वित्त आयोग के संबंध में संविधान के अंतर्गत की गई व्यवस्था का उल्लेख कीजिए। उत्तर, संविधान के अनुच्छेद 280 द्वारा ये व्यवस्था की गई है कि संविधान के लागू होने के पश्चात दो वर्ष बाद तथा उसके पश्चात प्रत्येक पाँच वर्ष बाद या उससे पहले राष्ट्रपति एक वित्त आयोग का गठन करेगा, जिसमें अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य होंगे। आयोग के सदस्यों की योग्यता, उनके चयन तथा उनकी नियुक्ति व शक्ति आदि का नियमन संसद द्वारा निर्मित विधि के अंतर्गत होगा। वित्त आयोग का कार्य निम्नलिखित विषयों पर राष्ट्रपति को अपना प्रतिवेदन देना होगा। एक, केंद्र व राज्यों के बीच में करों की आय का बंटवारा। दो, भारत के संचित कोष तथा राजस्व में से राज्यों को सहायता दिए जाने के सिद्धांतों का निर्धारण। तथा तीन, अन्य वे विषय जिनके संबंध में राष्ट्रपति अर्थव्यवस्था के सुदृढ़ीकरण की दृष्टि से उससे प्रतिवेदन मांगे। संविधान की इस व्यवस्था के अधीन वित्त आयोग राष्ट्रपति को जो भी सिफारिशें प्रस्तुत करेगा, उन पर की गई कार्रवाई के स्पष्टीकरण सहित राष्ट्रपति उन सिफारिशों को संसद के दोनों सदनों के समक्ष प्रस्तुत करवाएगा। प्रश्न, भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ़ इंडिया के संबंध में भारतीय संविधान की व्यवस्था का उल्लेख कीजिए। उत्तर, हमारे संविधान के अंतर्गत एक महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल के पद की व्यवस्था अनुच्छेद छिहत्तर में की गई है। इस पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति की योग्यता सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के बराबर होती है। उसे निजी वकालत करने की भी छूट होती है। महान्यायवादी राष्ट्रपति तथा संघीय सरकार को संवैधानिक तथा कानूनी विषयों पर परामर्श देता है। इसे कानून के विषय में संसद के दोनों सदनों में अपनी राय प्रकट करने का अधिकार है। वो संसद की समितियों में भाग ले सकता है, परंतु उसे मतदान का अधिकार नहीं है। जब तक महान्यायवादी में राष्ट्रपति का विश्वास रहता है, वो अपने पद पर आसीन रहता है। उसके वेतन तथा भत्ते के बारे में भी राष्ट्रपति ही निश्चय करता है। ये वेतन संचित निधि में से दिया जाता है। प्रश्न, अनुसूचित जातियों और जनजातियों के संबंध में भारतीय संविधान के अंतर्गत की गई व्यवस्थाओं का वर्णन कीजिए।
उत्तर, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के काल में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व व निर्वाचन की जो प्रणाली प्रचलित रही थी, उसके कुपरिणाम हमारे संविधान निर्माताओं के सामने थे। अतः उन कुपरिणामों को ध्यान में रखते हुए नवीन संविधान द्वारा उस प्रणाली का अंत कर दिया गया, पर अनुसूचित जाति व जनजातियों के हितों की सुरक्षा होती रही। इसके लिए संविधान में कुछ विशेष उपबंध किए गए। ये उपबंध मूल रूप से केवल 10 वर्ष के लिए किए गए थे, पर अब संविधान में संशोधन करके इस व्यवस्था को निरंतर बढ़ाया जा रहा है। एक, विधायिकाओं के सदनों में स्थान सुरक्षा की व्यवस्था। अनुसूचित जातियों व जनजातियों के हितों की सुरक्षा के लिए की गई एक व्यवस्था विधायिकाओं के सदनों में स्थान सुरक्षा की व्यवस्था है। इसके अनुसार लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं में उक्त जातियों के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात के अनुसार स्थानों की सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। दो, विविध सरकारी सेवाओं में स्थान सुरक्षा। संविधान के सोलहवें अनुच्छेदानुसार राज्य को ये अधिकार प्राप्त है कि वो इन जातियों के लिए सरकारी सेवाओं में सुरक्षित स्थानों की व्यवस्था कर सके। इन वर्गों को सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्रदान किए जाने की जो व्यवस्थाएँ की गई हैं, उनमें क, आयु सीमाओं में छूट, ख, योग्यता स्तर में छूट, ग, कार्यकुशलता को निम्नतर स्तर पर उनका चयन तथा घ, निम्न श्रेणी की सेवाओं में उनकी नियुक्ति व पदोन्नति का विशेष प्रबंध मुख्य है। इन सुविधाओं के साथ साथ इस बात का सुनिश्चय भी आवश्यक है कि प्रत्याशियों में निर्धारित शैक्षिक योग्यता अवश्य हो, जिससे प्रशासनिक कुशलता पर विपरीत प्रभाव न पड़ने पाए। उक्त जातियों की स्थिति में उचित सुधार लाए जाने के लिए समय समय पर विचार करने व सुझाव देने के लिए सरकार एक आयोग की नियुक्ति भी कर सकती है। प्रश्न, भारत की राजभाषा के संबंध में संविधान के अंतर्गत की गई व्यवस्था पर प्रकाश डालिए। उत्तर, भारत की राजभाषा के संबंध में व्यवस्था संविधान के भाग सत्रह, अनुच्छेद 343 से तीन तक में की गई है। संविधान के 343वें अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ के राजकीय कार्यों के प्रयोग में होने वाले अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। फिर भी संविधान के प्रारंभ होने के समय से पंद्रह वर्ष के लिए संविधान में ये व्यवस्था की गई है कि भारत की राजकाज की भाषा अंग्रेज़ी ही रहेगी तथा हिंदी को भी उसके साथ साथ प्रयुक्त किया जाएगा। पंद्रह वर्ष के बाद के लिए संविधान में ये कहा गया है कि उस समय संसद को ये अधिकार होगा कि वो अंग्रेज़ी तथा देवनागरी के अंकों का प्रयोग उन कार्यों में किए जाने की व्यवस्था कर सके, जिनके लिए वो आवश्यक समझे।
इस संबंध में संविधान के 344वें अनुच्छेद में ये भी कहा गया है कि संविधान के प्रारंभ से पाँच वर्ष के समय के बाद और उसके आगे दस वर्ष बाद राष्ट्रपति एक आयोग की नियुक्ति करेगा, जिसका कार्य संघ के कार्यों के लिए हिंदी भाषा के अधिकाधिक प्रयोग, संघ के किन्हीं कार्यों के लिए आंग्ल भाषा के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाए जाने, राज्यों में राजकीय कार्यों में प्रयोग किए जाने वाले अंकों तथा अन्य ऐसे किसी विषय के संबंध में जिस पर विचार करके प्रतिवेदन दिए जाने के लिए उसे कहा जाए, अपनी संस्तुति राष्ट्रपति को देनी होगी। आयोग की संस्तुति पर एक विचार एक संसदीय समिति करेगी तथा उसकी संस्तुति पर विचार करके राष्ट्रपति भाषाओं के प्रयोग के संबंध में उचित आदेश जारी कर सकेगा। अनुच्छेद 348 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालयों तथा विधेयकों व अधिनियमों के लिए संविधान में ये व्यवस्था की गई है कि जब तक संसद की विधि के अंतर्गत अन्य कोई व्यवस्था न कर दी जाए, उनकी भाषा अंग्रेज़ी ही रहेगी। यद्यपि उसके साथ साथ हिंदी का प्रयोग भी किया जा सकेगा। इसके अतिरिक्त संविधान के अनुच्छेद 345 द्वारा क्षेत्रीय भाषाओं के प्रयोग से संबंधित व्यवस्था की गई है तथा ये कहा गया है कि जब तक राज्यों के विधानमंडल विधि द्वारा कोई अन्य व्यवस्था न कर दें, अंग्रेज़ी भाषा का प्रयोग जारी रहेगा। यद्यपि राज्यों की व्यवस्थापिकाएँ क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग भी कर सकेंगी। संघ व राज्यों तथा विविध राज्यों के बीच प्रयोग की जाने वाली राजकीय भाषा के विषय में संविधान के अनुच्छेद 346 द्वारा व्यवस्था ये है कि संघ व राज्यों के बीच पत्र व्यवहार अधिकृत भाषा में ही होगा तथा यदि दो राज्य हिंदी के प्रयोग पर परस्पर सहमत हो जाएँ तो वे अपने बीच पत्र व्यवहार के लिए हिंदी का प्रयोग कर सकेंगे। भाषा के प्रयोग से संबंधित एक महत्वपूर्ण बात यह है कि अनुच्छेद 350 के तहत कोई भी व्यक्ति अपनी शिकायत दूर कराने के लिए किसी भी अधिकारी को अपना प्रतिवेदन भारत में प्रयोग की जाने वाली भाषाओं में से किसी में भी दे सकता है। संविधान में अनुच्छेद 350 क निदेश के रूप में ये भी कहा गया है कि राज्यों का ये दायित्व होगा कि प्रारंभिक शिक्षा के स्तर पर शिक्षार्थियों को अपनी मातृभाषा में शिक्षा दिलाए जाने की व्यवस्था करें। संघ की सरकार का ये दायित्व होगा कि वो हिंदी के प्रयोग को अधिकाधिक बढ़ाए जाने की व्यवस्था करें।